गुट इविनिंग एव्रिवान। हाव इट गुएंग। वेलकम तो आवर एजुकेशन प्लाटफॉर्म इन करन्ट एलेक्रिसिटी पार्ट थ्री। करन्ट एलेक्रिसिटी चा तीसर्या भागात आज आपन एकतर वाले लुआ होत। या आधि आपन दोन वीडियोज पाहिलेद कि जे करन्ट एलेक्रिसिटी से संबंधित होते। पहिले आपन तीन साइन कंवेंशन शिकलो। ती साइन कंवेंशन आपन एडॉप्ट के लिली आहेद कि वा आपनला करावी लाकतात। जावेस मी क्रिचॉप्स करन्ट लौ शिकना राहे आणि क्रिचॉप्स होल्टेज लौ शिकना राहे। तीन साइन कंवेंशन पैके मी असमत लगी। पहिले साइन कंवेंशन है क्रिचॉप्स करन्ट लौ साथे आपनला एडॉप्ट कराव लागले। आणि उरलेली दोन साइन कन्वेंशन, मनें दोन नम्बर च आणि तीन नम्बर च साइन कन्वेंशन आप ले हला क्रिचॉप्स होल्टेज लोग डोव सिकने आछी वापराव लागना राएं. एडॉप्ट कराव लागना राहे मग मी पहला वीडियो मदे तुम्हाला ती नहीं साइन कन्वेंशन समझाओं सांगितली त्या नंतर चा वीडियो मदे मंजे वीडियो नंबर दोन मदे आपन शिकलो क्रिचोप्स करंट लो आनि आज आपले आला शिकाईचा है क्रिचोप्स होल्टेज लो क्योवा याला क्रिचोप्स सेकंड लो असर सुद्धा अपन मनुशक्तो है क्योवा याला के भी एल असर सुद्धा मंदलो जातो ये तैका लक्षात क्रिचोप्स होल्टेज लो आज आपलेला शिखाएचा है, स्टेटमेंट मी, बोडवरती लेलेला है, बगाबर काया जिस्ते, दो अलजेब्रिक सम ओफ, पुन्हा आपलेला काय कराईजी आहे, तो एडिशन कराईजी आहे, पुन्हा एका कॉंटेटी चे एडिशन कराईजी नाही, तो आपलेला एक प्रोडॉक्ट गहे जाए, आनि त्या प्रोडॉक्ट चे आपलेला काय कराईजी आहे, ठीक है? आनि मग हा करंट मल्टिप्लाड बाई रेजिस्टन्स I.R चा जे उड़या काही पेर्स ते सर्किट मदे तायार होता स्थील तेंची काय गही ची तर अलजेब्रिक सम गही ची ठीक है? आनि एकोर्डिंग टू क्रिचॉप सेकंड लो और क्रिचॉप्स होल्टेज लो ही अलजेब्रिक सम आहे ती कोणा इतकी असती है? टेकन अलॉंग एनी क्लोजड लूप एका क्लोजड लूप मदे घेत ली एका क्लोजड सर्किट साथी घेत लेली कि वह एका अलजेब्रिक सम आहे ती इकोवल टू असते है तो अलजेब्रिक सम ओफ एम एफ इन दाट सर्किट बगा ही आई डॉट आर जी अलजेब्रिक सम त्या सर्किट मदे कनेक्ट के लेल्या सेल चा एम एफ चा अलजेब्रिक सम इतकी असते ठीक है? पुना एक दां दो and resistance, current and resistance. आधी product गहाँच, और Much Algebraic Sum गहाँची. taken along any closed loop is equal to the Algebraic Sum of Algebraic Sum अपन हैं साइन कर तो Algebraic Sum of EMFs in that circuit. जरे वडे काही सेल, एक सेल जोड ली असेल, तर एक EMF डोन सेल जोड लीला सेल, तर दोन EMF है मुझे हैं करते हैं ही थी तो 1944 में इस थी ताइपरो परहोमने रड़्हों कि दायरो हुनर सेंद से आपका को तो समेशन ये समेशन ये समेशनों अइन्द एक, परेगे, परेत ऑबेर आवेस आसो नहीं आज आतर रहते वाठे चाहें, अवा पालेटी आपके nya और edda क्रिपकलन काचा है . रहे मंजे क्रिचॉप्स होल्टेज लौ सुद्धा क्रिचॉप्स करंट लौ इतकाच सोबबा है आनि मुलात आपलेला तो आपलाय कुट कराये चाहे तर एका कॉंप्लिकेट सर्कीट साथी आपन तो आपलाय करना रहोत जितका आपलेला ते लौच चांगले समझतील आपले सापलेला रह यह लौज गूप चांगले समझना रही ठीकेट तुम्हाला कर लए सम्मेशन आई डॉट आर हमाया जाएला पाइजे तर सम्मेशन इ इतका है आनि यह कौं सांगता है तर कुछा चॉप्स सेकंड लौ सांगता है क्यूआ क्रिचॉप्स सा होल्तेज लौ हमी एक CR daagram केले लिए board वर ती चनि रिक्ष nuestra चला घुजसा झरp चला एक सरकिट रों केले त्या सर्कि कमेश्च मदे दोन सेल्स तुमोलवला धीसी दाहीं दिसल्या एका सेल्च एम्फ E1 तीच्चा भरोबर खाली दुसरी सेल्च कनेक्ट के लिली त्या सेल्च एम्फ E2 सर्कीट मदे अपला टोटल किती सेल्च जाले आता? 2 सेल्च जाले, ठीके? अपले सर्कीट मदे रेजिस्टंस कुट कुट दिस्त तते तुम्हाला बावा R1, R2, R3, R4 आनि R5 है रेजिस्टन्स एशे मन्जे किती रेजिस्टर सर्किट मदे कनेक्ट के लेद आपन 1, 2, 3, 4, 5 एका रेजिस्टर चा रेजिस्टन्स R1, दुसरा चा R2 थिसरा चा R3 चा होतिया चा R4 आनि R5 ठीके पाच रेजिस्टर सर्किट मदे कनेक्ट चा लेद आए सेल्स किती आए, दोन सेल्स आए करंट बागा किती दिस्ता दे करंट चा किती मैगनेटूड तुम्हाला दिस्ता आए I1, इधपन I1 सेम करंट, मन्जे जोग करंट सपोज मैं असा मनता सेल्गी एक एमपियर, R1 मदून फ्लो होतो है, तर एकच एमपियर, R2 मदून सुद्धा फ्लो होतो है, मनून इता I1 आनि इता सुद्धा का आहे तर I1 दुसरी करंट चे मैगनेटूड दिस्ती बागा तुम्हाला I1 प्लस I2 I1 प्लस I2 I1 प्लस I2 मन्जे, मैं समन्ते कि सपोज I1 आसेल सपोज मन्तिया मैं आपन सपोजिशन करतो है सपोज, I1 आसेल एक एमपियर आनि I2 आसेल एक एमपियर तर, R3 मदून 1 एमपियर प्लस 1 एमपियर किती करंट फ्लो होतो है, 2 एमपियर तोच 2A R4 मदून सुद्धा फ्लो होतो है आनि तोच 2A करण R5 मदून सुद्धा फ्लो होता है ठीके अलग तुमचे लक्षा R3 मदून R4 मदून आनि R5 मदून फ्लो होना रहा करण्टची मैगनिटूड सेम आहे I1 प्लस I2 I1 प्लस I2 ठीके आता आपन लूप अस मनतो कि वह मेश मनतो है कि वह सरकीट मनतो है त्या वैस आपन त्या सरकीट ला लेबलिंग करता स्तो लेबलिंग नहीं केल तर काई हर्कत नूँथी आपने साइन कन्वेंशनज अपलाइ करांची आहेत कि आपन कृचौप्स होल्टेज लो साथी आडॉप्ट केली होती आपने सरकीट ला लेबलिंग करनगर जेज आहे आनि मी ती केले बगा तुम्हाना दिस्ताई का सर्किट मते हे एक जंग्षन है हे जंग्षन आहे प्रत्य के एका जंग्षन ला मी लेबलिंग के ला इता मी मंटल ए जंग्षन ए इता मंट ये B ये जंग्षन ला मंटल C D E F आने पुन्ना A ठीक है? मंजे आपन काई करून टाक लेला है आपल्या सर्किट ला लेबलिंग करून टाक लेला है आता बगा आपल्या सर्किट मदे ये जो सर्किट आहे कि जैचा मदे दोन सेला है पाच रेजिस्टर्स आहे कि जालना तुम्ही लेबलिंग के लेला है तर एक असा सर्किट टायर जाला A, B, C, D, E, F, A यहला आपना असा मुनू शक्तो बगा लूप A, B, C, D, E, F, A बगा बर आपले लूप कसे A, B, C, D, E, F, A यह अपले असा एक लूप टायर जाला कि जा मदे आता दुसरी सेल येत ज नहीं है फक्त एकच सेल ये आणी 5 रेजिस्टर्स ही येती ठीक है? एक सेल इवन येल आणी उरले लेले 5 रेजिस्टर्स यह लूप मदे येती कारण F, C कुटच दिसत नहीं है इथ दिसते का बगा A, B, B to C, C to D, D to E, E to F, F to A F, C, कि वह C, F आणी 5 रेजिस्टर्स दिसते का इथ नहीं मंजे या सर्किट चा F, C हा भाग आपले या लूप मदे येत नहीं ठीक है? आजुने एक लूप तायर होई सांगा बरो सांगा बरो तुम्हाला येता है का सांगता? A, B, C, F, A बगा लूप A, B, C, F, A A, B, C, F, A या लूप मदे का येता है बरो? या लूप मदे दोन सेल ले ताथ आणी दोन रेजिस्टर से ताथ बरो बरना एक तिसरो लूप सुदा तायर होई बगा में सांगते F, C, D, E, F F, C, D, E, F F, C, D, E, F या लूप मदे का येल बरो? तर एक सेल येती है आणी तीन रेजिस्टर से येता थे R4, R5 आनी R3, R4 आनी R5 वर्चा सर्किट येता चले ठीक है? मंजे तुमी है सर्किट चे लूप तयार करू शकता मंजे आपन जावेसा समनतो कि सर्किट कॉंप्लिकेटेड है माला पटकन नहीं सॉल करता येते हैं क्युवा ते सर्किट मदे कनेक्ट के लेले रेजिस्टर्स हे सेरीज पैरलल कॉंबिनेशन मदे है सेर्किट मदे कनेक्ट के लेले रेजिस्टन्स करंट हरणि अनी सेल च लेला है मी कि जे तुम्चा सहस्तेने लक्षा त्राहिल I1, I2, I3, I4, I5 असा करंट चा मैगनिटूड वाड़ाव लेला नाइएद आपले सर्किट मेदे फक्त दोनस प्रकारचा करंट आहे एक आहे I1 आनि दुसरा आहे I1 प्लस I2 ठीके तुम्ही बारकाईने निरिक्षन के लगत लक्षा तील I1 हा करंट दोन रेजिस्टर मदूं पास होतो R1 आनि R2 आनि I1 प्लस I2 हा करंट तीन रेजिस्टर मदूं फ्लो होतो है R3 R4 आनि R5 मंजे तुम्हाला जास्त कटकटी चा हुनार नाहीं है सर्किट लग्षा ठेवाईला ठीके सेल E1 सेल E2 हे जे लूप आहे आपलगए A B C D E F A हे कसर रन होता है clockwise का anti-clockwise सेंस ने है हे clockwise सेंस ने रन होते है यह असर होते ठीक है इता है A B C D E F A मंजे। आपलगण आपलगण जे ट्रेस करतो है पन लूब जे कंसीडर करतो है ते clockwise सेंस ने आ है पंजर current तुम्ही बग इतला तर current कसा दिस्तो है बगा इता बी कड़ुन एकड़े E कड़ुन F कड़े F कड़ुन E कड़े E कड़ुन D कड़ डी कड़ुन C कड़ुन C कड़ुन B कड़े बी कड़ुन पुन्ना एकड़ मुझे लूप चा बरोबर अपोजिट डायरेक्शन ने कुन फ्लो होतो है तर करंट फ्लो होता है बरोबरे ना मुझे या सर्किट मतला करंट एंटी क्लॉक वाइस सेंस ने आहे आनि या सर्किट मतला लूप क्लॉक वाइस सेंस ने आहे ठीक है रही लक्षात तुम् क्लियर होन जाई ठीके क्रिचॉप्स होल्टेज लौच स्टेट्मेंट का है समेशन I.R इक्वल्स टू समेशन E मन्जे लेप ठेंड साइडला तुम्ही I.R हाज प्रोडॉक्ट आहे तेंचा काय कराईचा सम कराईचा या सम करतास्ताना साइन कन्वेंशन वा प्राले विसराईचा नाही आनि इक्वेशन चा उजवया बाजूला जा सर्किट मदला सेल सस्तील त्या सेल चीकाय कराईची ओल्जेब्रिक सम कराईची ठीके? मा आत्ता आपन एक लूप कंसिडर करूए बगा, कंसिडर लूप मी है वर्च पहिले लूप कंसिडर करते, एक नमबर जो लूप A, B, C, F, A कंसिडर लूप A, B, C, F, A है एक क्लोजड लूप जाला आनि यहा क्लोजड लूप ला तुम्हाला काय कराईचा आहे तर साइन कन्वेंशन अपलाई करून जसा क्रिचोप्स होल्टेज लूआ है तस त्या लूप साथी जा एक्विशन लिहाईचा आहे ठीके? मंगा पनली हुए डावया बाजूला काय लिहाईचा I.R आनि उज़वया बाजूला काय लिहाईचा त समेशन E आता है लूप चानि रिख्षन केले किती अस्तील करन्टा नी रेजिस्टर चे पेर किती एद माँ जाखड़ दोना है I.R1, I.R2 मंजे दोन प्रोडॉक्ट ची मी काय करेल तर सम करेल ठीके? पन हें करत अस्ताना साइन कन्वेंशन अपलाई कराव लागते मगाता तुमाला दुसरा साइन कन्वेंशन आठा हो तेका बगा मी सांगते परतेक दा The current which are in the same direction in which the loop is considered are treated as positive while those which are in opposite direction are treated as negative मंजे जर लूप चा दिशेने current जात असे तर I.R ही पेर positive consider कराईची आणि लूप चा विरोधा तजर करन फ्लो होता सेल तर I.R ही पेर negative consider कराईची ठीके? माता बगा मी काय करते? या पहल्या लूप मदे सेल्स की दिस्ताते तो नेत E1 आनी E2 आनी I आनी R चा पेर की ते त्याही दो नेत बगा I.R I.R आता फ़क्त विचार काई कराईचा रहिला कि हा I.R मी positive लिहूँ का निगेटिव लिहूँ हाँ I.R मी positive लिहूँ का निगेटिव लिहूँ ही सेल E1 मी positive कदी लिहूँचे यह मैं फाने negative कदी लिहूँँ आनी E2 दुसर्या सेल्स यह मैं पॉजेटिव कदिली हैच आनी निगेटिव कदिली हैच आले लक्षाद एवड़सो पाहे माता बगा तर लूप चाज दिशेने काम कराईच लूप आपले आसे बगा A B C F A मन्जे लूप चानाओ A कड़ून B कडचाले B कड़ून C कड़े C कड़ून F कड़ आनी F कड़ून A कड़े आपन सोधात तसत जाओ याँ आपन आदी बगुया A कड़ून B कड़ जात असता ना A B पूर्ण सर्किट डोके ठेवनेची गरज नाए फक्त यह उड़ीच लक्षा ठेवा यह उड़ीच ब्रांच लक्षा ठेवू या तापन A आनी B चा मदे कोन कनेक्ट के लेला है तर सेल कनेक्ट के लेला है कि जा सेल चाओ EMF आहे E1 ठीक है मा आता E1 चाओ EMF मी विचार करती ना कि पॉजटिव कडिली हुआ ने नेगिटिव कडिली हुआ तर बगा तिसर साइन कन्वेंशन तुमाला सांगत लूप चा दिशे ने जर सेल ने करंट सेंड केला असेल तर त्या सेल चाओ EMF पॉजटिव कंसीडर कराईच जर तीस सेल लूप चा अपोजिट डायरेक्शन ने करंट सेंड करता सेल तर त्या सेल चाओ EMF निगेटिव कंसीडर कराईच ठीक है मा बगा था तिसर साइन कन्वेंशन नुशार मुझे A कड़ून B कड़ जानार लूप आहे जे लूप A कड़ून B कड़ चालले इतमीली दे 1, 2 मुझे लूप A कड़ून B कड़ चालले AB मद्या है सेल E1 आता सेल E1 ने जर A कड़ून B कड़ करंट सेंड केला आसे तर तीच एमF पोजिटिव आनि जर अपोजिट डारेक्षन ने करंट सेंड केला आसेल तर तीच एमF निगिटिव माता लूप तर चालले A कड़ून B कड़ पन तुमी करंट बगा कसा दिशतो है B कड़ून A कड़ निगालेला करंट मातर उल्टा जातो है करंट कसा जातो है B कड़ून A कड़ जातो है मंग आता बगा तुम्हाला ठरो नकिती सोपा है लूप तर A कड़ून B कड़ चालले पन करंट मातर B कड़ून A कड़ निगाला है कि जो करंट या सेल E1 ने सेंड केलेला है सरकेट मदी मंजे आशा वेज सेल पहल्या सेलच E M F E1 ही काई कंसीडर कराईच निगेटिव कंसीडर कराईच मनुमी इतली हुन टाकले निगेटिव किती सोपा है बगा ठीक है आता फूड जाविया आता लूप कुटून कुट चालले तर B कड़ून C कड़ माता B आनी C मदे काई कनेक्ट केले B आनी C मदे एक रेजिस्टर कनेक्ट केले ला दिशते है वगा आपन फूड़नी गाला होता 1, 2 लूप कसा चालले B कड़ून C कड़ B C मदे कोन दिशते है तुमाला I1 आनी R2 R2 मदून I1 हा करंट फ्लो होत अस्ताना तुमाला दिशतो है ठीके मा ही पेर माला आता गेहवी लागे I1 आनी R2 यनचा प्रोड़क्ट आता माला विचार करती मी पॉजेटिव लिहू का निगेटिव लिहू म बगा लूप चा दिशेनेजर करंट फ्लो होत से तर हाजो प्रोड़क्ट आहे तो पॉजेटिव लिहाई चा हे कुन सांगत सेकंड साइन कन्वेंशन सांगत आनी लूप चा पोजेट दिशेनेजर करंट फ्लो होत से तर हाँ प्रोड़क्ट निगेटिव लिहाई चा ठीक है माता लूप कुठों कुठे चाल लूप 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 चाल लू ठीके, कड़ला तुम्हाला साइना पन कसा दीला ते, त्यान अंतर खुड़ जाओ या तापन पुन्हाता लूप कुटून कुट चालला तर C कड़ून F कड़ चालला, बगाबर C आनी F मदे काय कनेक्ट केलेल दिसते तुम्हाला लूप चालला C कड़ून F कड़, C कड़ून F कड़े, C आनी F मदे तुम्हाला E2 ही सेल कनेक्ट केलेली दिसते ए, E2, ठीके, लूप चालेबलिंग C2F आता या सेल्च E MF E2 मी पॉजटूली हैचे का निगेटूली हैचे, असा विचार मी करती है, क्या वेस मी बगिल, कि हा E2 ने करंट कसा सेंड केला है, लूप चानावा जा दिशी ने सेंड केला है का, लूप चानाव काई C F, C F, लूप चानावा सा चालले, C F E2 ने सेंड केलेला करंट कसा चालला है, C कडून F कड़ चालला है, याचा अर्थ E2 चे E MF मी काई लिहील तर पॉजिटिव लिहील, अले लक्षा तुम जा, आता फुड़ जाओ या ता पुन, बगा, आता पुन्हा लूप कुट निगाला, F कडून A कड निगाला, F करंट मात्र कसा दिशतो है, भगा, तुम्हाला, खालचा दिशेने दिशतो है, E कडून कुट जानारा दिशतो है, तर F कड जानारा दिशतो है, याचा अर्थ करंट लूप चा अपोजिट डाइरेक्शन निया है, मुनुन त्या लूप मदे कनेक्ट के लेला, हा, जो R1.I प्रोडॉक्ट असेल, तो तुम्हाला कसा लिहावा लागेल, निगेटिव लिहावा लागेल, ठीके, ममेद लिते, I1.R1, हा कसा अला तर निगेटिव आला, जाला अपला इक वेशन तायार, लूप A, B, C, F, A साटीच, अले लग्षा, बगा, I1 ने सेंड के लेला करंट, आपन सरकीट मदे जी करंट ची डायरेक्शन दाखो अतास्तो, ती कन्वेशनल फ्लो आफ करंट अस्तो, कि जो आपन सेल चा पॉजटिव टर्मिनल पासों, निगेटिव टर्मिनल कड़, कंसीडर के लेला अस्तो, मग E1 ने सेंड के लेला करंट ला मी मनते I1, मंजे I1 हा क लो होईला निकुट येल तर, F पासी येल, आता F पासी काई होईल भगा, E2 ने जो करंट सेंड के लेला है त्याला, आपन I2 असम उनतो है, E2 चा सुधा पॉजटिव टर्मिनल पासों करंट जाईला निकुट येल तर, E2 चा निगेटिव टर्मिनल पासी येल, मंजे E2 पॉजटिव टर्मिनल पासों कोन बाहर पड़तो है आता हतर, I2, आणि है F पासी काई तायार होते है, I1 प्लस I2, E1 ने सेंड के लेला, I1 आणि E2 ने सेंड के लेला, I2, येल ची एडिशन कुट होती है, तर, Nod F पासी होती है, बड़ बनना, आणि मग, हाँ I1 प्लस I2 क कुट जातो है, तर, R3 मदून या जंक्षन C पासी जातो है, पन जंक्षन C पासी आले वर्ति काई होई, तर, जो I2 सेल चा पॉजिटिव टर्मिनल पासों निगाला होता, तो, सेल चा नेगिटिव टर्मिनल पासी जाईला, बड़ बरे ना, मंजे I2 सी पासी आले नंतर, स संक्षन B पासी जाईल, आनि तो, कुट जाईल, तर, सेल E1 जा नेगिटिव टर्मिनल पासी जाईल, मुनून, R1 आनि R2 ची पेर कोन आहे, I1 आहे, आनि R3, R4 आनि R5 ची पेर आहे, ती कोन आहे, I1 प्लस I2 आहे, राते है लक्षा, माता बगा, हेज एक्वेशन में आसली ह सकेल ना, माइनस I1, R2, माइनस I1, R1, इक्वेल टू, हाँ E2 पॉजिटिव है ना, मनून, आधी लिला तकाई फरक पड़नार ना, आधी, आधी लिती है में, E2, माइनस E1, ठीके, हे आपले लूप, A, B, C, F, A साटी चाई लिला मितर, इक्वेशन लिला, मन्जे, जाजा वेस, तुम्हाला, अपृजप्स होल्टेज लोचा, एक्वेशन लिला कराई एक्वेशन लिला, हे जाला, आपले लूप दूसरा लूप कंशिडर करू याग, हे पहला एक्वेशन में, रफ करूं ठाकते, हेला जा आपन पुन्हा लिला, आधी, लूप साटी, काले c d e f बगा लूप f c d e f आणि यहाँ लूप साथ ही आपले लगाय करायचे क्रिचॉप्स होल्टेज लो लिहाई जाहे असाच लिहलना मी समेशन i.r equal to summation e मंचे डावय बाजूला स्थील i.r च प्रोडक्ट परस्परान मदे एड के लेले पन साइन कन्वेंशन वाप रून आणि डावय बाजूला काया सेल तर सेलची e.mf की जनची तुम्ही काया कराल एडिशन कराल पनाता इद एडिशन करने साथे आपले लेकड सेल जनाई आप किती सोपपए बागा लूप चलाव बागा पुन्हाएक दा f c d e f मुझे किती आता रेजिस्टर आले तुमचा गड़ r3 r4 आणि r5 वर्चा सर्किट चा विचार करने ची गरेज नाई आणि प्रत्ते कामदुन फ्लो होनारा करेंट लक्षाय ठेवने चे तुम्हाला गरे r3 into i1 plus i2 r4 into i1 plus i2 r5 into i1 plus i2 equal to i2 e3 फक्त एक सेले e2 तेचा मुझे दूसरा कुटला सेल चाई एमेफ मदे तीला एड कराईचे कि वह सब्स्ट्रेक करने चे काये कारणाज नाई आता में फक्तासा विचार करील हे जे प्रोड़क्टा हे आर आनी आएचा आर आनी आएचा आर आनी आएचा जो प्रोड़क्टा हे कि वह है सेल चे एमेफ आहे दुसरा आनी तिसरा साइन कन्वेंशन वह प्रून हे पॉजिटिव कदीली है चे आने निगेटिव कदीली है चे यह उड़ाज विचार आपलेला करायचा आहे आहे की नाई सिंपल चला दर्मोग करूए अता पॉड बगा आपले लुग कुटून कुट चाल ले बगा F कडून C कड़ F C ठीक है F C मदे कोन कनेक केलेला दिशता है तर सेल E2 माता तिसर साइन कन्युएंशन हुआ परा आनि ह्या E2 चा EMA पॉजिटिव आहे का निगेटिव आहे ते ठरवा जर सेल ने लूप चा नावा चा दिशेने करंट सेन केला सेल तर ट्या सेल चा EMA positive नहींतर निगेटिव लूप चा नाव F C लूप चा लेबलिंग F C मंजे लूप चाले F कडून C कड़ पन करंट मात्र कसा दिस्तो है करंट कसा दिस्तो है तर C कडून F कड़ मंजे है E2 चा EMA positive ली हूँ का निगेटिव ली हूँ निगेटिव लिहाव लागे माइनस E2 ठीके? आता फुड़ जाओ या तापन FC जाला आता CD CD मदे कौन दिस्ता है तुमाला एक रेजिस्टर कनेक के लेला दिस्ता है तेचा मदूं फ्लो होतो है I1 प्लस I2 हा करन मन्जे आता हाजो प्रोडॉक्ट है R3 इन्टू I1 प्लस I2 में विचार करेल पॉजिटिव लिहाएचा का निगेटिव लिहाएचा आनि त्या साथे आपन माप्राइचा सेकंड साइन कन्वेंशन सेकंड साइन कन्वेंशन काई सांगता लूप चा दिशेने करन्ट जाता सेल तर R3 डॉट I1 प्लस I2 हे पॉजिटिव लिहाएचा लूप चा पॉजिट डाइरेक्शन जाता सेल तर निगेटिव लिहाएचा मुँ बगा बर कसा जाते C कडून D कडू लूप चा नाउँ आसे CD हे बगा CD असे चा लेका ने लूप चा नाउँ C कडून D कडू पन करंट कसा दिस्तोए बगा D कडून C कडू मन्जे R3 डॉट I1 प्लस I2 हा प्रोडॉक्ट माला कसा लिहावा लागे निगेटिव लिहावा लागे तेचा फुड बगा लूप आता कुटून कुटचा चालल D2 E D कडून E कड़ चालल लूप करंट बगा मात्र कसा दिस्तोए E कडून D कड़ उल्टा चाललेला दिस्तोए मन्जे R4 डॉट I1 प्लस I2 हा प्रोडॉक्ट मी कड़ लिहीलतर निगेटिव लिहें ठीके इथा बगा आता अत्ता लूप कुटून कुट चालल E कडून F कड़ चालल E F लूप चे लेबलिंग अशा चालल E F आनि करंट कसा दिस्तोए बगा F2 E दिस्तोए ला उल्टा दिस्तोए F2 E मन्जे R5 डॉट I1 प्लस I2 हा प्रोडॉक्ट मी कड़ लिहील नेगेटिव लिहील जाली दूसर्या लूप साथी चाल अपले इक्वेशन तयार जाल माइनस I3 डॉट I1 प्लस I2 माइनस R4 डॉट I1 प्लस I2 माइनस R5 डॉट I1 प्लस I2 इक्वल टू माइनस E2 बगा लग सठ्थे मेला सुपई लेफ्ट हैंड सुद्धा नी राइट हैंड सुद्धा सुपई न बगा बर पहल्या लूप साती दुसर्या लूप साती इक्वेशन में लिली दोन इक्वेशन्स आप लेकड तयार आहे ताता आपन तिसरो सोदा लूप कंसिडर करू शक्तो A, B, C, D, E, F, A यह लूप जावेस में कंसिडर करती है त्यावेस बगा कि 5 सही रेजिस्टर्स इंक्लूड होता है यह लूप मदे A, B, C, D, E, F, A आले का 5 चापाची रेजिस्टर भक्त कुन येत नहीं तर ही दोन नमबर ची से ले यह लूप मदे येत नहीं मंजे आता है तिसरेजा लूप मदे तिसरेजा लूप अपन कंसिडर के लिला आहे तैचा मदे फक्त एकच सेल इंक्लूड होती है कि जिछे MF E1 आहें ठीके हैं मगा आता है सग्येचा सग्या पेर्स इंक्लूड होता है बगा बड़ा, I1, R1, I1, R2, R3, I1, I2, R4, I1, I2, R5, I1, I2, एक, दो, तीन, चार, पाच, ही पेर, आल्या, इक्वल टू, फक्त एकच सेल आहे, E1, आता, मला काही विचार कराई चाहे कि, यह जब पेर साहेत, यह पॉजिटिव आहेत, का निगेटिव आहेत, यह उड़ाच विचार करून, आपलेला देंच साही निथ देचाहे, ठीके, आता बगा, लूप कसा चालले, A कडून, B कडू, लूप चालले, A to B, आनी B मदे कनेक्ट केलेली कोन दिशते, तुम्हाला सेल, E1 कनेक्ट केलेली दिशते, E1 ने सेंड केलेला करंट मातर कसा दिशतो है, B कडून, A कडू, मग तिसर साहीन कन्वेंशन तुम्हाला सांगत, जर सेल ने लूप चा आपोजिट डायरेक्शन ने करंट सेंड केला सेल, तर त्या सेल चे एमेफ निगेटिव कंसीडर कराईचो, बरबरे, जर A B चाच डायरेक्शन मदे करंट असता तर मी सेल एमेफ पोजिटिव लिला असतो, पन लूप चा आपोजिट डायरेक्शन न सेल करन्ट सेंड करती है मुनून त्या सेल च ये मेर मला कायली हाव लागते निगेटिव ठीके आता बगा ए बी जाल आता बी टु सी बी टु सी मदे काय तुम्मला पेर दिसती है आए वन आनी आर्टु बी सी लूप असा चालले खाल चा दिशेने आनी करन्ट मात्र कसा दिस करन्ट मात्र कसा दिस्तोई D कडून C कडे मुनून R3.I1 प्लस I2 हा प्रोडोक्ट कसा आसे निगेटिव असे लूप पुन्हा कसा चालले D कडून E कडे लूप असा चालले लूप मतला करन्ट बगताल तर कसा चालले E कडून D कड़ सेकंड साइन कन्यूएंशन तुम्मला F कड़ चालले मंजे वर्च आदिशीने चालले करन्ट मात्र कसा दिस्तोई KALच आदिशीने दिस्तोई मनजे R5.I1 प्लस I2 का आसेल तर निगेटिव असे लूप पुन्हा लूप कुट चालले F कडून E कड़ चालललूप चाललले लूप चनाव असे F A पन करन्ट मात्र क एक्वेशन दीले टेक्वेशन सग्रा साइन्स देऊन जाल्या मनजे मी एक फोर्मिला तायर केला मी या लुप साथी दुसरा और तिसरा साइन कंवेंशन वाप रूण एक एक्वेशन तायर केला कि जी एक्वेशन according to second and third sign convention वापरून लेल गेलेला है ठीक है? आता ही equations जाएवेश आपन simultaneously solve करू जाएवेश है सर्किट मदली जा कशेचे value तुम्हाला find out कराई चासेल मझे तुम्हाला I1 find out कराई चासेल कि वा I2, कि वा R1, R2, R3 R4, R5 कि वा E1, कि वा E2 जी कुन्ते value तुम्हाला find out कराई चासेल तुम्हाला आशा प्रकर्च equation आठा हुते का? तुम्हाला विदावी मदे आसताना solve के लासेल बगा x plus y equal to suppose में मंते 5 है जाला पहला equation आता दूसरा equation x minus y equal to आपन हुए 3 है जाला second equation है आपन simultaneous solve करतो है addition करतो हैंची y y cancel out होई addition मुँए x plus x काई जाला 2 x equal to इथा addition जाली 5 plus 3 किती जाला 8 जाला therefore x equal to 8 divided by 2 मंजे किती आला 4 x ची value किती आली 4 आली ही x ची value है दो गान पाई की equation first किवा second कशा मदे पन तुम्हाला y ची value मेरती बगाबर x ची value में पहला equation मेरे substitute करते 4 आली plus y equal to 5 therefore y equal to 5 minus 4 y equal to किती जाला 1 ठीक है मा बगा x ची value ही जाली 4 y ची value किती जाली 1 ही काई के लिए तुम्हें addition equal to किती आली 5 मंजे आशा प्रकार्ची equations जावेस आपन बनों तो त्यावेस आपले ला x ची value find out करना सोपई y ची value find out करना सोपई त्यावेस प्रमाने आपन एका complicated circuit साथी जावेस आशा प्रकार्ची equation solve करतो है त्यावेस आपले ला current resistance की वा em x value find out करना सोपः जाना रहे आणि हे आपला krichop's second law की वा krichop's voltage law बगा this law is based on law of conservation of energy that is total energy supplied equal to total energy used बगा ही total energy supplied emf चावा मदे circuit मदे supply के लिली energy आए आणि ही energy का जाली तर utilize जाली कशा चावा मदे तर i dot r चावा मदे याचा आर्थ या सरकीट मदे total energy ही conserve जाली ठीक है मनू जसा की first law principle of conservation of charge वर्थी बेस्ट आहे तसाज krichop's voltage law principle of conservation of energy वर बेस्ट आहे ठीक है मैं आपन जसा मी first law साथी सांगित लो होते कि आपने एक शेवटी sentence लिए तो है कि जाचा माँ आपले आला पूर्ण क्रेडिट मिलत दोन मारकन साथी चे युदेत कि वा तीन मारकन साथी चे प्रश्ण युदेत krichop's voltage law साथी सुधा तसा चाशे तुम्हाला state and explain krichop's second law in electricity कि वा krichop's voltage law in electricity आशा चा प्रश्ण आला तर तुम्हाला पहलना दा statement लिहाईच नंतर ते अचा mathematical form लिहाईचा आणि krichop's voltage law एक्स्प्लेनेशन देतास्ताना हे सर्कित ड्रॉ कराईचा हे एक सर्कित में तुम्हाला सांगित या सार्कित अने एक सर्कित तुम्हाला तुम्हाला करू शाकता कि वा कुन्ता ही सर्कित इक्वल टू टोटल एनर्जी यूजड इन शर्कित आनि शेवटी में एक सेंटेंस लिल हेंस krichop's voltage law बेस्ट अन प्रिंसिपल ओफ conservation of energy conservation of energy लग्षा ठेवाईच second law साथी आनि first law साथी conservation of charge ठीक है आज में जे उड़का ही तुम्हाला शिकवल आशे आपेक्षा करते कि तुम्हाला समझला से तुम्ही हे सर्कित पाहून जी equations मी लीली ती equations स्वताहा लेनेयाचा प्रयतन करा हाँ पॉइंट तुम्ही स्वताहा दोन तीन चार वेस लिहुन काड़ा हाँ वेडियो पाहाद पाहाद तुम्ही ते लिहा मंजे जे मी काहे तुम्हाला सागनाचा प्रयतन करता सेल ते तुम्हाला समझेल आनि क्रिचोप्स होल्टेज लो हाँ कॉंसेप्ट ग्लियर होन जाई ठीक है अब भेस करत रहा गरीच रहा सुरक्षित रहा काजी ग्या सोताची सुधा घरातले इतरांची सुधा तो परिंत बवाए